नमस्कार दोस्तों, आज संध्या मिश्रा के किचन में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, जिन लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब लाइक नहीं किए हो तो प्लीज़ प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, या कि जब भी कोई वीडियो बनाए तो आपके पास हमारा वीडियो हर समय पे मिलते जाए। दोस्तों, आज चल रहे हैं गोभी की खीर बनाने व्रत के लिए। तो दोस्तों, गोभी की खीर इस तरह बनाते जैसे देखते हैं दूध फट जाता है गोभी का खीर बनाते समय। तो आज हम नए तरीके से बनाएंगे गोभी का खीर। तो दोस्तों, यहाँ पर देख रहे हैं कि गोभी को हमने ले लिए हैं। यहाँ पे तीन पाव गोभी हमने लिए हैं। तो गोभी को जैसे देख रहे हैं कि यहाँ पर धोकर हम अच्छे से रख लिए हैं। इसमें खीर में डालने के लिए हम क्या-क्या इसमें डालेंगे आपको दिखा दे रहे हैं। यहाँ पे दोस्तों सबसे पहले देख रहे हैं कि आप चीनी लिए हैं। चीनी हमारा सौ ग्राम है। चीनी को एक साइड रख दे रहे हैं। यहाँ पर देख रहे हैं गड़ी को हमने अच्छे से चस लिए हैं। यहाँ पर देख रहे हैं इलायची चार पाँच पीस लिए हैं। यहाँ पर देख रहे हैं इलायची लेने के बाद से काजू और बादाम को भी कद्दूकस से लंबे लंबे कस लिए हैं। इसको भी लेने के बाद से इधर देख रहे हैं कि जैसे कि मुनक्का भी लिए हैं। इन सभी चीज़ों को हमने यहाँ पर रख लिए हैं। तो दोस्तों यहाँ में काजू और बादाम दोनों एक ही में चसे हैं और मुनक्का भी यहाँ पर लिए हैं। तो अब चल रहे हैं गोभी को हम पहले डंटी को तोड़ लेंगे। गोभी को सारे डंटी को इसी तरह से हम तोड़ ले रहे हैं। गोभी को डंटी को तोड़ने के बाद से एक एक फूल गोभी लेकर इस पर हम चसेंगे। दोस्तों जो ऊपर की डंटी इसमें का बचेगा उसको हम हटा लेंगे, सब्जी में यूज कर लेंगे इसको। आपको ध्यान देना है इसकी डंटी नहीं डालना है खीर बनाते समय। इसकी डंटी में जो रहता है लचको टाइप में रहने लगता है। अभी तो ये नरम है, अब इसको हम हटा के एक साइड में रख दे रहे हैं। इधर करहिया गर्म होने के लिए रख दे रहे हैं। इसी तरह से सारे फूल गोभी को हमने चस ले रहे हैं। इधर आप देख सकते हैं सारे फूल गोभी को इसी तरह से हमने चस लिए हैं। चसने के बाद से गोभी को हम दिखा दे रहे हैं कि इसमें गोभी में जैसे देख रहे हैं पानी उतना नहीं है, नहीं तो गोभी में से जैसे हमारे बहुत ज़्यादा पानी निकलता है। अब दोस्तों इसको हम घी डालेंगे। इसमें तीन चम्मच घी हम बड़े चम्मच से डाल दिए हैं। इसके बाद हम यहाँ पर देख रहे हैं गोभी डालकर अच्छे से भूनेंगे। गोभी को तीन चार मिनट अच्छे से पूरे भूनेंगे इसको, जाकि इसके अंदर की पानी जो हो जल जाए। इसको लगातार चलाते हुए भुनेंगे। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि गोभी का हमारे कलर चेंज होने लगा। इसको भूनते भूनते दो मिनट हो गया।
इसी तरह से फैला फैला कर इसको भूनेंगे जाकि अच्छे से पानी जल जाए। अब इधर देख रहे हैं कि गोभी अच्छे से भुना गया है। तो और इसको दो मिनट तक भून ले रहे हैं इसी तरह से। इसको पूरे गोभी को हमने चार मिनट अच्छे से भून लिए हैं। अब भूनने के बाद से एक प्लेट में इसको निकाल लेंगे। यहाँ पर हम प्लेट में निकाल ले रहे हैं गोभी को। अब यहाँ पर तीन पाव हमारा दूध है, इसमें डाल दे रहे हैं कढ़ाई में। दूध को डालने के बाद से अब दूध हमारा एक उबाल अच्छे से आ जाएगा। चीनी भी डाल दी है इसमें। चीनी या दूध को हम खोलते तक इंतज़ार करेंगे। एक उबाल जब अच्छे से हमारा आ जाएगा, दूध हमारा गाढ़ा हो जाएगा, उसके बाद इसमें हम डालेंगे सारे चीज़। तो अब देख सकते हैं कि हमारा दूध उबला हो गया है, बहुत गाढ़े दूध भी हो चुका है हमारा। तो दूध को हमने दो तीन उबाल अच्छे से आने दिए हैं पहले। दोस्तों, यहाँ पर देख रहे हैं कि दूध हमारा गाढ़ा भी हो चुका है और उबाल भी अच्छे से आ गया। तो आप देख सकते हैं कि दूध बहुत अच्छे से हमारा गर्म हो चुका है। अब इसमें हम गोभी को डाल देंगे। दोस्तों, आपको ध्यान देना, जब तक दूध में उबाल नहीं आता है, तब तक हमको गोभी नहीं डालना है, नहीं तो दूध हमारा फट जाता है। अब इसमें हम डाल दिए, डालकर अच्छे से चला लेंगे। अब इसको पाँच मिनट इसी तरह से अच्छे से और पकाएँगे खीर को। इसमें दोस्तों आप खोआ भी डाल सकते हैं, खोआ डालने पे और टेस्टी इसका खीर लगता है। अब इसमें देख रहे हैं गड़ी चसी हुई डाल दिए हैं। उसके बाद काजू और बादाम को डालेंगे, मुनक्की डाल दिए, काजू और बादाम, इन सभी चीज़ों को अच्छे से इसमें हम डाल दिए। डालने के बाद दोस्तों अब इलायची को खलबट्टे में अच्छे से कूट कर उसके बाद डालेंगे। अब यहाँ पे देख रहे हैं इलायची हमने लिए हैं हाथ में, इलायची को हमने खलबट्टे में अच्छे से कूट ले रहे हैं। आपके पास इलायची पाउडर हो तभी भी आप डाल सकते हैं उसमें। अब कूट कर इसको जैसे देख रहे हैं कि एक थाली में पलटी कर लेंगे, इसके छिलके हटा देंगे।
इलायची के छिलके हम चाय में यूज़ करेंगे, इसको निकाल ले रहे हैं बाहर। अब इसमें हम इलायची को भी डाल दिए हैं। इलायची के डालने से हमारे खीर की टेस्ट और बढ़ जाती है। तो यहाँ पे दोस्तों अब हमारा खीर देख रहे हैं बनकर तैयार हो चुका है। तो प्लीज़ आज की रेसिपी हमारा आपको अच्छा लगा तो सब्सक्राइब और लाइक करना दोस्तों ना भूलें, जाकि जब भी कोई वीडियो बनाए तो आपके पास हमारा वीडियो हर समय पे मिलते जाए। दोस्तों वीडियो शुरू से लास्ट तक देखना चाहिए। तो अब देख रहे हैं दोस्तों कि यहाँ पर हमारा खीर बनकर तैयार हो चुका है। फिर हम नई वीडियो के साथ आप सभी से मिलेंगे। जय माता जी, बाय बाय।